दोस्तों, यदि आपको या आपके किसी परिजन को मांसपेशियों में ऐंठन या cramps की प्रॉब्लम है तो इस वीडियो को बहुत ध्यान से देखिए। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम डॉक्टर रचित गुलाटी है। मैं मेडिकल डायरेक्टर हूँ Saaol Ortho Care का। हम एक holistic non surgical pain management clinics की चेन है। हमारी आठ ब्रांचेज है दिल्ली एनसीआर में। दोस्तों, अक्सर आपने रात को देखा होगा कि आपके पिंडलियों या जांघों के मसल्स जो होते हैं वो ऐंठन में आ जाते हैं या उनमें खिंचाव आ जाता है, जिसको हम बाटे भी बोलते हैं अपनी कॉमन लैंग्वेज में। या कभी कभी ऐसा देखा होगा कि आपके पैर का जो अंगूठा है उसके ऊपर आपकी छोटी उंगली आ जाती है और पूरा का पूरा क्रैम्पिंग सेंसेशन हो जाती है। इसको अक्सर हम nocturnal cramps भी बोलते हैं साइंटिफिक लैंग्वेज में। तो दोस्तों, मैं आज आपको पांच ऐसे तरीके बताऊंगा जिससे आप अपने nocturnal leg cramps को बहुत हद तक मिनिमाइज कर सकते हैं और उसको कंट्रोल कर सकते हैं। तो दोस्तों, पहला टिप है जिससे आप अवॉइड कर सकते हैं अपने मांसपेशियों में ऐंठन को, वो है टू स्टे हाइड्रेटेड। पानी पीते रहें, दिन में तीन से चार लीटर पानी पीना बहुत आवश्यक है। Cramps का एक बहुत बड़ा रीजन होता है कि हमारी मांसपेशियों को पूर्णतः पानी नहीं मिल पाता। ये पानी ना मिल पाने की वजह से उसमें ऐंठन आ जाती है, उसमें खिंचाव आ जाता है, जिससे आपको दर्द होता है। तो तीन से चार लीटर गिन के या माप के पानी पीना बहुत जरूरी है। एक एवरेज साइज जो होता है, वॉल्यूम होती है ग्लास की, वो ढाई सौ से तीन सौ एम एल होती है। इसमें आठ से दस ग्लास पानी पीना बहुत जरूरी है। पानी के साथ साथ आजकल गर्मियों का टाइम चल रहा है तो एक फल आता है जिसको बोलते हैं तरबूज, वाटरमेलन। उसमें एल सिट्रुलिन नाम का एक सब्सटेंस होता है जो कि प्रोटेक्टिव होता है nocturnal leg cramps के लिए। इसके साथ साथ आप खरबूजा भी ले सकते हैं। बाजार में बहुत सारे इलेक्ट्रोलाइट ड्रिंक्स उपलब्ध हैं जो कि ऐसा कहते हैं कि वो रिप्लेस कर देते हैं आपके पानी को या फलों को, किंतु उसको मत लीजिए। उसके अंदर एडिटिव शुगर्स हो सकते हैं जो कि इन्फ्लामेशन बॉडी में बढ़ा सकते हैं। दूसरा टिप है मिनिमाइज करने का nocturnal leg cramps को, वो है स्ट्रेचिंग। देखिए दोस्तों, nocturnal leg cramps का एक बहुत कॉमन कॉज है जब आप अपनी बॉडी को स्ट्रेच करते हैं या उस मसल को कैपेसिटी से बाहर आप exercise करते हैं। इसीलिए exercise करने से पहले या रात को सोने से पहले थोड़ा सा उस मसल को स्ट्रेच कर लीजिए, चाहे वो काफ मसल हो, चाहे वो हैमस्ट्रिंग मसल्स हो, चाहे वो आपके अब्डोमिनल के साइड मसल्स हो, चाहे वो नेक के मसल्स हो, उनको थोड़ा सा स्ट्रेच कर लीजिए, जिससे आपको leg cramps या दूसरे हिस्से में cramps बिल्कुल भी नहीं आएंगे। स्ट्रेचिंग के और भी ज़्यादा बहुत सारे फायदे होते हैं। प्रॉपर वार्मिंग अप होती है, मसल्स की कंडीशनिंग बेहतर रहती है और cramps बहुत हद तक कम किए जा सकते हैं। तीसरा टिप है मसल की ऐंठन को कम करने का, वो है exercise के टाइम पे you should start low and go slow. अंग्रेजी में दोस्तों एक कहावत है, Rome was not built in one day. इसका मतलब आप सारी की सारी अपनी exercise कैपेसिटी को एक दिन में नहीं अचीव कर सकते।
यदि आप किसी नई exercise को शुरू कर रहे हैं या नया नया जिम जाने लगे हैं तो धीरे धीरे उस exercise को बढ़ाते जाइए। स्टार्ट लो धीरे धीरे स्लोली उसको आगे अचीव करने की कोशिश कीजिए। यदि आपको डॉक्टर ने बोला है चलने के लिए या कोई कार्डियक exercise करने के लिए तो पहले छोटी अवधि या छोटे ड्यूरेशन या छोटे डिस्टेंस के लिए करें, फिर धीरे धीरे बढ़ाते रहें। और exercise के बाद बिल्कुल ना भूलें कि थोड़ी सी हीट देना मसल्स की तरफ, चाहे वो ड्राई हीट हो चाहे moist हीट हो, वो मसल्स को आप जरूर दीजिए। उससे आपको leg cramps या दूसरे हिस्से में cramps होने से बहुत हद तक बच सकते हैं। चौथा टिप है ईट राइट। सही फूड लेना बहुत इंपॉर्टेंट है। Cramps आने का बहुत बड़ा कॉज होता है बॉडी में विटामिन ई लेवल कम होने का। तो चाहे विटामिन ई के लेवल्स हो, चाहे ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स हो, चाहे एंटी इंफ्लामेटरी हो, चाहे एंटीऑक्सीडेंट फूड हो, ये लेना बहुत इंपॉर्टेंट होता है। विटामिन ई टैबलेट फॉर्म में अवेलेबल है, फ्रीली आपके आसपास मार्केट में अवेलेबल है। 400 मिलीग्राम की टैबलेट्स आती हैं जिसको आप इजीली स्टार्ट कर सकते हैं यदि आपको cramps की शिकायत है या आप नई नई exercise करने लगे हैं, जो कि अपने आप में एक रिस्क फैक्टर है cramps आने का। इसके साथ साथ पोमोग्रेनेट यानी कि अनार आप ले सकते हैं, शिया सीड्स या फ्लेक्स सीड्स ले सकते हैं। यदि आप नॉन वेजिटेरियन है और आपको कोई और कोमॉर्बिडिटीज नहीं है तो फिश एक बहुत अच्छा सोर्स है ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स का। इन सबको आप ले सकते हैं, अपनी डाइट में इन्वॉल्व कर सकते हैं, जिससे आपके nocturnal leg cramps बहुत हद तक कम हो सकते हैं। पांचवा और सबसे इंपॉर्टेंट टिप है इंफ्लामेटरी फूड्स को अवॉइड करना। तला हुआ खाना, मैदे वाला खाना, ज्यादा मिर्ची वाला खाना, एरेटेड ड्रिंक्स या शुगरी ड्रिंक्स जो होती हैं, टिंड फूड जो होता है, इनको बहुत हद तक अवॉइड कीजिए। स्मोकिंग और अल्कोहल को बिल्कुल अवॉइड कीजिए, वो आपके शरीर में जलन पैदा कर सकता है और वो जलन आपको बहुत हद तक cramps की तरफ ले जा सकती है, मांसपेशियों में ऐंठन बहुत ज्यादा बढ़ सकती है। दोस्तों, जनरली जो leg cramps होते हैं या बाटे जिसको बोलते हैं, वो इडियोपैथिक कॉज होता है, यानी उसका कोई पर्टिकुलर कॉज नहीं होता, पर उसका एक अंडरलाइंग डिजीज भी बहुत सीरियस हो सकता है। तो यदि ये सब मेथड्स अपनाने के बाद भी आपका दर्द नहीं कम हो रहा है, आपको cramps आ रहे हैं, तो वो सीरियस डिजीज जैसे कि डीप वेन थ्रोम्बोसिस या बर्जर्स डिजीज भी हो सकता है। इसलिए निकटतम Saaol Ortho Care के Pain Management सेंटर पे या अन्य किसी डॉक्टरी परामर्श को लेना बहुत जरूरी है और इससे आप बहुत हद तक चीजों को अवॉइड कर सकते हैं और एक दर्द रहित और स्वस्थ जीवन जी सकते हैं। दोस्तों, आप जानते ही हैं मेरा नाम डॉक्टर रचित गुलाटी है, मैं मेडिकल डायरेक्टर हूँ Saaol Ortho Care का। हम यूट्यूब पे ऐसी जानकारी भरे वीडियोस आपके साथ शेयर करते रहते हैं। इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचाइए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और यदि आपको इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी डाउट या क्वेरी है तो कमेंट बॉक्स में जरूर टाइप कीजिए। Thank you.